दोस्तों, आप सबको फिर से एक बार बहुत बहुत वेलकम है आपके अपने ही चैनल टारगेट इन फैंटेसी पर। तो दोस्तों, शायद थंबनेल देख के ही आपने समझ गए होंगे कि इस वीडियो किस बारे में है। तो कुछ ऐसे नए रूल्स आए हैं जो कि रेगुलर फैंटेसी खेलने वालों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रेगुलर मतलब क्या कि दोस्तों, कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने रेगुलर बेसिस फैंटेसी खेलते हैं, जैसे हम लोग हैं, और आ, कुछ ऐसे भी लोग हैं जिन्होंने पैसे डिपॉजिट करते हैं रेगुलर, रेगुलर टाइम बेसिस, उसी के साथ कॉन्टेस्ट खेलते हैं, जीतते भी हैं, प्रॉफिट भी करते हैं, उसके बाद विड्रॉल भी करते हैं। तो उनके लिए ये वीडियो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो ध्यान दे के देखिए। तो दोस्तों, एक new TDS rules fantasy cricket के अंदर आ गए हैं। तो बहुत सारे लोगों ने इसको मतलब कुछ र्यूमर जैसे बोल रहा है कि यहाँ पर ऐसे पैसे कट जाएंगे कि आपको विड्रॉल ठीक से नहीं मिलेगा, ऐसे ऐसे कुछ होगा। तो दोस्तों, आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर हमने कोशिश करेंगे कि आपको पूरी समझाने का। तो सबसे पहले देखिए ये रूल्स क्या है। तो thirty percent T D S on profit while withdrawal on all fantasy platforms. मतलब क्या कि देखिए, आप ड्रीम इलेवन पर खेलिए, विजन वन पर खेलिए, माई इलेवन सर्कल कहीं पे भी खेलिए, किसी भी फैंटेसी प्लेटफॉर्म पे खेलिए, एक नए टीडीएस का रूल्स आ चुका है। मतलब क्या कि देखिए, मान लीजिए एक फिनेंशियल ईयर होता है, आ, हर एक साल का एक अप्रैल से लेके और दूसरे साल का थर्टी फर्स्ट मार्च तक। जैसे कि अभी अभी कुछ दिनों पहले दो हज़ार बाईस से लेके तेईस का जो फिनेंशियल ईयर था वो एंड हुआ है। तो उसके बाद ही 2023 का पहला अप्रैल से ये नए रूल लागू हो गया है। तो यहाँ पर क्या होगा, मान लीजिए कि आपने एक अप्रैल के बाद खेलना शुरू किए और सौ रुपये डिपॉजिट किया है किसी भी फैंटेसी प्लेटफॉर्म के अंदर। तो दोस्तों, उसके बाद आपने एक कॉन्टेस्ट खेली, वहाँ पे आपने जीती दो सौ रुपये, ठीक है। तो आपका यहाँ पर प्रॉफिट कितना है, डायरेक्टली सौ रुपये का आपको प्रॉफिट मिल गया है। तो दोस्तों, आपको अभी क्या करना पड़ेगा, आपने मान लीजिए दो सौ रुपये का आपने विड्रॉल करना चाहते हैं, तो आपको अभी प्रॉफिट कितना हुआ वो देखेंगे, ऐप वालों ने ये देखेंगे कि आपका प्रॉफिट कितना हुआ। आपने डिपॉजिट की थी सौ और आपने विड्रॉल कर रहा है दो सौ, तो उसके बाद प्रॉफिट आपका हुआ सौ पर सौ, सौ रुपये। तो ये जो सौ रुपये है उसके अंदर थर्टी परसेंट टी डी एस उन्होंने लगवाएंगे, मतलब आपको मिलेगा कितना, सत्तर रुपये। तो ये तो बहुत कमी है। मतलब क्या कि पहले तो ऐसे रूल्स नहीं थे कि पहले तो आपने अगर दस हज़ार रुपये जीते थे उसके बाद ही सीधा सीधा तीस रुपये करते थे, तीस परसेंट करते थे। लेकिन दोस्तों ये रूल ही अच्छा है आपके लिए। क्यों क्यों वो आपको आगे जाकर और आ, समझाऊंगा। देखिए यहाँ पर हमने रूल के अंदर लिखे रखा है प्रॉफिट विड्रॉल, जो भी आपको अभी सम, आ, समझाऊंगा और डिटेल में। फिनेंशियल ईयर इसके बारे में भी आपने आपको बता दिए। तो देखिए, जिन्होंने रेगुलरली विड्रॉल करते हैं, मतलब आज सौ रुपये किए, कल दो हज़ार किए, परसों पाँच सौ किए, उसके बाद दस हज़ार किए, तो उनके लिए थोड़ा सा ये प्रॉफिटेबल नहीं होने वाला है। क्योंकि दोस्तों ये एक ऐसे रूल्स है जो कि जिन्होंने एक रेगुलर टर्म में इन्वेस्ट करते हैं, मान लीजिए कि छः महीने के लिए आपने इन्वेस्ट किया है बीस हज़ार, तो वो बीस हज़ार रुपये आपने खेला, मान लीजिए आपका टोटल बैलेंस हुआ छः महीने के बाद दस हज़ार, मतलब क्या आपका लॉस कितना हो गया है? छः महीने के अंदर आपका लॉस हो गया ऑलरेडी दस हज़ार, तो आपके पास से कोई टीडीएस नहीं लेगा, सिर्फ वो लोग के पास से लेगा जिनको प्रॉफिट होगा। तो ये आपको सबसे पहले समझना पड़ेगा, जिनको ऑलरेडी लॉस हो गया तो उनसे कैसे टैक्स ले, तो ऐसा भी आपको समझना पड़ेगा। तो दोस्तों ये रूल सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए है जिन्होंने प्रॉफिट करेंगे, वो ज़्यादा हो सकता है कम हो सकता है। पहले तो ऐसे होते थे कि अगर आपने एक ग्रैंड लीग जीते एक लाख रुपए की, तो वहाँ से आपको थर्टी परसेंट कट के ही जो है सत्तर हज़ार रुपये आपके अकाउंट में डिपॉजिट होते थे, लेकिन अभी ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। मान लीजिए एक लाख जीतने से पहले आपने ऑलरेडी लॉस में है डेढ़ लाख का, तो तब आपका क्या होगा? जब आपने एक लाख रुपये रुपये जो है जीते, उसके बाद जब आपने एक, एक लाख विड्रॉल करने जाओगे तो वहाँ पर आपका ऑलरेडी लॉस हो गया कितना, पचास हज़ार रुपये का, तो आपके पास से कोई भी टैक्स नहीं लेंगे। तो ऐसे टाइप का रूल्स ये है। जो जो लोगों ने प्रॉफिट करेंगे फिनेंशियल ईयर के अंदर, उसके बाद जब उन्होंने विड्रॉल करने जाएंगे वहाँ पे ही उसको टीडीएस देना पड़ेगा, चाहे हो दस रुपया हो, चाहे हो सौ रुपये हो, चाहे हो एक लाख रुपया क्यों ना हो। क्योंकि अगर आपने प्रॉफिट में है तो आ, मतलब इंडिया में हर कोई जिन्होंने कमा रहा है, डॉक्टर, इंजीनियर, टीचर, वकील, सब सब के सब यहाँ पर टीडीएस दे रहा है दोस्तों, आ, उनको देना ही पड़ेगा। मतलब अगर आपने भी प्रॉफिट कर रहे हो तो आपको भी देना पड़ेगा, ये देश को ऑब्वियसली देना पड़ेगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, जिनको प्रॉफिट नहीं होगा उन्होंने ऑलरेडी लॉस में है, तो उनको यहाँ पर नहीं देना पड़ेगा, उनके पास से नहीं लेंगे। तो सीधी सी बात है, यहाँ पर घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर देखिए मोरल क्या है कि अगर आपने प्रॉफिट करी तो आपका प्रॉफिट के जो थर्टी परसेंट है वो आपको टीडीएस देना पड़ेगा विड्रॉल करने का टाइम। तो इसलिए दोस्तों आपको कुछ ऐसे बात आपको बताएंगे आगे जाकर कि इंपॉर्टेंट टिप्स है वहाँ पे कि आपको इस तरह से जो टीडीएस है वो कम कैसे करना है। देखिए यहाँ पर नोट में हमने लिख के रखा है, if you don't withdrawal in entire year, मतलब अगर आपने पूरे साल में एक भी पैसे विड्रॉल नहीं करते हैं, on the end of year thirty first March, मतलब हमने आपको पहले ही बताया कि फिनेंशियल ईयर जो ख़त्म होते हैं इकतीस मार्च को, Thirty percent T D S will be deducted from your wallet, मतलब आपके वॉलेट में जितना बैलेंस रहेगा उनमें से प्रॉफिट अपने जितने किए हैं उसका थर्टी परसेंट डिडक्टेड हो जाएगा and remaining amount will be count as deposit for next financial year. बाकी जो पैसा रहेगा आपके वॉलेट के अंदर थर्टी परसेंट जो प्रॉफिट रहेगा प्रॉफिट रहेगा, प्रॉफिट का थर्टी परसेंट डिडक्ट करने के बाद जो पैसा आपके वॉलेट में रहेगा वो आपका दूसरा फाइनेंशियल ईयर के लिए एज ए डिपॉजिट बैलेंस मान ले, मान लेना पड़ेगा। तो यही है स्पेशल नोट, ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। और देखिए कुछ ऐसे टिप्स हमने आपके लिए लेकर आया हूँ जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। देखिए डोंट विथड्रॉ मल्टीपल टाइम्स, मतलब आपको लगातार विथड्रॉल नहीं करना है। मतलब अभी सौ, अभी तो हाल ही के अंदर हर एक ऐप में ही इंस्टेंट विथड्रॉल है, तो हमने उसका बहुत ही फ़ायदा उठाते हैं दोस्तों कि जब सौ रुपया लगे हमने निकाल लिए, जब हज़ार लगे हमने निकाल लिए। ऐप से ही as a wallet PhonePe Google पे जैसा ही हमने यूज करने लगे हैं। लेकिन ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना चाहिए। आपको एक मंथली बेसिस या फिर एनुअल ईयरली बेसिस या फिर हाफ ईयरली बेसिस आपको थोड़ा सा आ, मान लेना पड़ेगा। मतलब क्या कि हमने तीन महीने का इंटरवल में विड्रॉल करना है। जिन्होंने दोस्तों एक मतलब क्या बोलते हैं एज ए बिजनेस यहाँ पर खेलते हैं फैंटेसी क्रिकेट के अंदर, उसके लिए ही ये रूल है और उसके लिए हमने ये वीडियो बना रखा है। आ, जो जो भाई ने यहाँ पर देखिए एक बार सौ रुपये इन्वेस्ट किए हैं, उसके बाद दो ग्रैंड लीग की टीम लगाई, उन्होंने जीत गए तो विड्रॉल किए, अगर नहीं जीते तो मतलब उनके वो सौ रुपये गए लॉस में, तो उनके लिए ये वीडियो बिल्कुल नहीं है दोस्तों। जिन्होंने एक रेगुलर बेसिस फैंटेसी खेलते हैं, वहाँ से प्रॉफिट कमाते हैं, कभी कभी कोई भी लॉस में जाते हैं तो उनके लिए ही ये वीडियो है, वो ठीक से देखें। और देखिए मल्टीपल टाइम्स आपको विड्रॉल नहीं करना है, थोड़ा सा देख के इन्वेस्ट करना पड़ेगा। बहुत ज़्यादा प्लेटफॉर्म्स है तो उनमें से कौन से प्लेटफॉर्म आपके लिए ज़्यादा सूटेबल रहेगा वो आप देखिए, उसके बाद ही इन्वेस्ट करिए। और फाइल आईटीआर फाइनेंशियल ईयर के एंड में जाके आपको इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करना पड़ेगा, उसके बाद आपके ये टैक्स जो है ये खट हट भी सकते हैं, तो इनकम टैक्स फाइल भी आप कर लेना। देखिए play contest over two members, मतलब तीन से लेके चार मेंबर्स से ऊपर जितने ज़्यादा मेंबर्स के बीच आप कॉन्टेस्ट खेलोगे उतना प्रॉफिट आपको ज़्यादा आएगा, प्रॉफिट से यहाँ पर आपके टैक्स देना पड़ेगा। देखिए टू मेंबर का कॉन्टेस्ट रहेगा मतलब कि प्रॉफिट बहुत कम, अगर कम प्रॉफिट से ही यहाँ पर विड्रॉल आपको ज़्यादा देना पड़ेगा, विड्रॉल नहीं दोस्तों, टैक्स आपको ज़्यादा देना पड़ेगा। आपको कैसा है वो आपको आप अभी समझाऊंगा। देखिए मान लीजिए एक कॉन्टेस्ट है हेड टू हेड का, पाँच हज़ार सात सौ पचास का वहाँ पे एंट्री फी, आपने जीते दस हज़ार रुपये, तो आपका इसी कॉन्टेस्ट कॉन्टेस्ट में प्रॉफिट कितना आया दो हज़ार दो सौ पचास का, दो हज़ार दो सौ पचास का नहीं दोस्तों, देखिए चार हज़ार दो सौ पचास का प्रॉफिट आए।
तो आपको टैक्स कितने में देने पड़ेंगे, चार हज़ार दो सौ पचास इस अमाउंट में थर्टी परसेंट ऐसा ही आपको टैक्स देना पड़ेगा। लेकिन अगर आपने यहाँ पे फोर मेंबर खेला है तो दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का एक कॉन्टेस्ट, उसके बाद आपने वहाँ पे जीते दस हज़ार रुपये, तो आपका यहाँ पे प्रॉफिट कितना, सात हज़ार एक सौ रुपये शायद, आ, ऐसा कुछ है, हमने ज़्यादा कैलकुलेट नहीं किया ठीक से। तो ये सात हज़ार रुपये का जो है आपको टीडीएस देना पड़ेगा, जो कि उससे कम होगा, मतलब हेड टू हेड मेंबर में आपने जितना जीता, जितना प्रॉफिट हुआ उससे कम होगा। तो इसलिए हमने आपको कह रहा हूँ कि आप ज़्यादा से ज़्यादा टू मेंबर्स या फिर टू मेंबर्स नहीं, उसके ऊपर वाले कॉन्टेस्ट आप ज़्यादा खेलिए, वहाँ पे ही आपको प्रॉफिट ज़्यादा मिलेगी, टीडीएस आपको कम देना पड़ेगा। लेकिन आपने अगर हेड टू हेड ज़्यादा खेली तो वहाँ पर प्रॉफिट आपको कम मिलेगा, लेकिन टीडीएस आपको कॉम्परेटिवली ज़्यादा चला जाएगा। तो ऐसे ही कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स हमने आपके लिए लिख के रखा है यहाँ पे। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक कर देना और ऑब्वियसली रूल को फॉलो करना। जिस भी ऐप में आप अगर आप खेले तो वहाँ पे शायद टीडीएस का जो नया रूल है वो आ, शो कर दिया या फिर लागू कर दिया होगा, कुछ नोटिफिकेशन या फिर मेल्स कुछ ऐसा आया होगा, तो आपने वहाँ पर जाके और भी अच्छे तरीके से देख लेना। अगर किसी भी तरह की आपको डाउट आए, प्रॉब्लम आए, आप कमेंट कर देना, हमने आपको वहाँ पर सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। नहीं तो आप हमारे ऑफिशियल इंस्टाग्राम आईडी में जाके टारगेट इन फैंटेसी वहाँ पे जाके भी आप हमको हमको मैसेज भी कर सकते हैं। हमारा telegram channel है, वहाँ पर भी आप जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक हमने आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। किसी भी तरह की डाउट्स के लिए आप हमको कमेंट करिए, हम आपके आंसर देने की ज़रूर कोशिश करेंगे और आपके डाउट क्लियर करने की भी कोशिश करेंगे। तो thank you so much video देखने के लिए, मिलते हैं अगले वीडियो में।